हाय एवरीवन, जैसे मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं Bayer Agenda 25 EC का फुल रिव्यू आपको दूंगी कि मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ कैसा रहा और कैसे मैंने इसको यूज़ किया। ये बेसिकली एक termite killer है और इसके तीन मेजर पॉइंट हैं। एक तो फ्लेक्सिबिलिटी इन यूसेज, इसका मतलब है आप ऑयल या वाटर दोनों में इसे मिला के यूज़ कर सकते हैं। domino effect, यानी कि ये सिर्फ जो dimak आपको दिख रही है उसी को ख़त्म नहीं करेगा और टाइमली ख़त्म नहीं करेगा जो सामने dimak दिख रही है, बल्कि ये dimak जहाँ से रूट है dimak का, यानी कि जो क्वीन होती है dimak की, वहाँ तक इसका इफेक्ट है। पूरी dimak की कॉलोनीज़ ये ख़त्म कर देता है। आपके घर में जहाँ भी dimak होगी, जब इसका आप यूज़ कर लेंगे कुछ दिनों बाद आपको इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। नॉन रिपेलेंट, यानी कि ये एकदम से dimak को हटाएगा नहीं। आप जैसे कहते हैं ना कि स्मेल जब तक है तब तक हटा दिया, उसके बाद जैसी स्मेल ख़त्म हुई वापस dimak आ गई, ऐसा नहीं होगा। ये एकदम से एक्ट करता हुआ आपको नहीं दिखेगा, आपको इसके लिए वेट करना होगा, लेकिन वो वेट बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल होगा। तो मैंने इसे कैसे यूज़ किया, मैंने इसे अपने आप यूज़ किया है, किसी को हायर नहीं किया है। पहले मैंने एक बार अपने घर में dimak का मतलब pest control कराया था और उसमें मेरे घर में जो अलमारियां हैं दीवारों में फिक्स, उसमें वो, वो जो वर्कर था वो छेद कर दिए थे, उसने ड्रिल कर दिया था और उस ड्रिल को उसने वाइट सीमेंट से भर दिया था। तो मेरी अलमारियों में dimak लग रही थी, तो पहले मैंने उन जो भी होल्स थे उनको खोल करके उसमें इससे, ये जो आप देख रहे हैं सिरिंज, इससे मैंने उसमें ये सॉल्यूशन डाला। सॉल्यूशन इसका कैसे बनाते हैं, बनाना बहुत आसान है। अगर आप जिस घर में रह रहे हैं, जो ऑलरेडी कंस्ट्रक्टेड है, जो बन चुका है, जिसमें आपका फर्नीचर है, तो आप इसे वन लीटर में फिफ्टीन एम एल मिलाएंगे। लेकिन मैंने इसे वन लीटर में ट्वेंटी फाइव एम एल ही मिलाया। मुझे लग रहा था कि ज़्यादा इम्पैक्ट होना चाहिए और dimak मुझे बहुत तंग कर रही थी। और प्री कंस्ट्रक्शन, यानी कि जब आपका घर बनने वाला है और आप पहले से ही पेस्ट को कंट्रोल करना चाहते हैं, तब आप जहाँ भी इसे डालेंगे, चाहे आप फ्लोर पे डालें या वॉल्स पे डालें, आप इसे 25 एम एल पर लीटर में मिलाएंगे, यानी कि एक लीटर पानी में आप 25 एम एल ये सॉल्यूशन मिलाएंगे। इसमें ये इसका कप भी दिया हुआ है जिसमें आप इजीली इसको मेजर कर सकते हैं। अगर आपको इससे ऊपर नीचे सॉल्यूशन करना है, फॉर एग्जांपल अगर आपको एक लीटर सॉल्यूशन नहीं चाहिए, आपको 500 एम एल चाहिए, तो आप उसका मैथमेटिक्स मैथ्स करके उसको उस तरीके से रेशो बना सकते हैं। तो इसका रेशो बनाना बहुत आसान है, यूज़ करना बहुत आसान है। बस ये ध्यान रखिएगा, जिस हाथ से आप इसे यूज़ कर रहे हैं या आप अगर बार बार इसे स्प्रे कर रहे हैं तो हो सकता है आपके नाक में आ जाए, मुंह में आ जाए या हाथ में लग जाए। तो जनरली लोग कहते हैं कि ग्लव्स यूज़ करना चाहिए। हमने भी कोशिश की थी लेकिन ग्लव्स फट रहे थे, तो हमने कई बार बिना ग्लव्स के भी इसे यूज़ किया है। वैसे कोशिश ये कीजिए कि आप आ, इसमें मास्क लगाइए और हाँ ग्लव्स पहनिए और फिर इसे यूज़ कीजिए। लेकिन अगर आपके हाथ में लग जाता है या मुंह पे, तो आप सडन उसी वक्त हाथ और मुंह धो लीजिए, क्योंकि ये पॉइजनस तो है ही ऑब्वियसली, ये pest control की दवा है तो पॉइजनस तो होगी। और अब मुझे इसे यूज़ करके पूरा एक महीने से ज़्यादा हो गया है, घर में दीमक कम हो गई है। मैंने जहाँ जहाँ इसे यूज़ किया था, चाहे दरवाज़ों की चौखट पे यूज़ किया हो, खिड़कियों पे यूज़ किया हो, दीवारों पे यूज़ किया हो, कई जगह तो दीमक ने ही होल बना दिया था, तो मैंने उन होल्स में इसी <clears throat> सिरिंज से ये सॉल्यूशन डाला है। और कई बार जब जहाँ बहुत ज़्यादा स्पेस थी वहाँ ये नीडल निकाल करके और सिरिंज से सीधे ही उनमें होल्स में डाल दिया है, और जहाँ बहुत पतली जगह थी वहाँ नीडल का यूज़ किया है। तो कई जगह मैंने इसे यूज़ किया है। अगर आप इसे प्रोफेशनल से नहीं करना चाहते तो आप सिरिंज का अच्छा यूज़ कर सकते हैं, बड़ी सिरिंज भी ले सकते हैं, ये सिरिंज छोटी है, आप इससे बड़ी सिरिंज यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह सॉल्यूशन को डालिए। एक लीटर मेरे लिए तो बहुत था, क्योंकि जहाँ जहाँ दीमक लग रही थी उसको यूज़ करने के बाद भी मेरा जो सोल्यूशन है वो बच गया। तो आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं खुद, और अगर आपके यहाँ ड्रिल नहीं है तो आप ड्रिल भी यूज़ कर सकते हैं। ड्रिल यूज़ करना कोई डिफ़िकल्ट नहीं होता है, आप ड्रिल ले सकते हैं। और अच्छा है कि आपके पास एक परमानेंटली एक ड्रिल मशीन आ जाएगी तो आप अपने हिसाब से उसे ड्रिल कर सकते हैं। और वाइट सीमेंट भरना बहुत आसान होता है, it's not a difficult task, कोई इतना कॉम्प्लिकेटेड टास्क नहीं है। आपने कई वीडियो देखे होंगे जिसमें बोला गया होगा कि इसे किसी प्रोफेशनल से कराइए, तो प्रोफेशनल भी यही करते हैं। आप जैसे ये फ्लोर्स हैं तो इनमें भी ड्रिल करके और इसमें भी डाल सकते हैं अगर आपके यहाँ बहुत दीमक है, लेकिन हमारे यहाँ इतना नहीं है तो मैंने चौखटों पे और अलमारियों पे डाला, और जहाँ जहाँ मुझे लग रहा था कि दीमक है, दिख रही है, उधर जो भी होल्स थे वहाँ मैंने डाला, और दीमक अब मेरे घर में कंट्रोल हो चुकी है। कोई दीमक का नया <clears throat> मुझे कोई नई ऐसी जगह नहीं दिख रही जहाँ से दीमक आ रही है, और अब दीमक बिल्कुल ख़त्म हो गई है। अदरवाइज़ मुझे कई बार अपने जो दरवाज़े होते थे उनको खोलते वक्त भी दीमक नीचे दिखाई देती थी, तो अब ये ख़त्म हो गया है। आप इसे कॉन्फिडेंटली यूज़ कर सकते हैं। इसकी शेल्फ लाइफ दो साल है। मैं आपको सजेस्ट करूँगी छोटा कंटेनर लीजिए पहले, हंड्रेड एम एल का कंटेनर है। देखिए यूज़ करने के बाद भी इतना सारा सॉल्यूशन मेरा बचा हुआ है, काफ़ी सॉल्यूशन बचा हुआ है। मतलब मैं इसे आठ नौ बार और यूज़ कर सकती हूँ अगर मैं थोड़ा थोड़ा करके यूज़ करूँ। और ये सॉल्यूशन काफ़ी EFFECTIVE है। इसका दूसरा भी आता है वर्जन जिसको कहते हैं, I don't remember right now, I think it is premise. So हाँ, प्रीमाइस आता है bayer का, जो आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मुझे एजेंडा बहुत अच्छा लगा, एजेंडा को यूज़ करके मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। अगर आप एजेंडा लेना चाहते हैं तो ये दो सौ तीस रुपये का सोल्यूशन है, हंड्रेड एम एल, और इसकी दो साल शेल्फ लाइफ है। अगर आप इसे अमेज़ोन से मंगाएंगे तो आपको दो सौ सत्तर रुपये का मिलेगा। मैं आपको लिंक डाल दूंगी, अगर आपको लेना है तो आप वहाँ से ले सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप पहले छोटा पैक लीजिए और उसको यूज़ करिए, क्योंकि इसमें से भी काफ़ी बच गया है और दो ही साल इसकी शेल्फ लाइफ है। अगर आप एक घर को करना चाहते हैं डिसइनफेक्ट मतलब pest control, दीमक को कंट्रोल, तो हंड्रेड एम एल आपके लिए इनफ है। अगर आपका घर बहुत बड़ा है और आपके अलग-अलग फ्लैट्स में आपको करना है तो आप बड़ा सॉल्यूशन भी मंगा सकते हैं। इसके एजेंडा की हंड्रेड हंड्रेड एम एल की दो बॉटल भी अमेज़ोन पे दी गई हैं जो आप ले सकते हो। पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी पहले आप एक ही बॉटल मंगाइए 100 एम एल की। प्रेमाइस मुझे छोटे कंटेनर में नहीं मिला, नहीं तो मैं प्रेमाइस मंगाती, लेकिन एजेंडा, एजेंडा से मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। तो यूज़ कीजिए, मैं लिंक डाल रही हूँ, आप वहाँ से मंगा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक होगा और कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ लिंक भी होगा, आपको जहाँ से ख़रीदना है आप इसे ख़रीद सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय।